बीस तीस साल पुराना दर्द खींचकर बाहर निकाल देगी ये पावरफुल घरेलू रेमेडी सिर्फ और सिर्फ एक बार में। चाहे वो ghutne ka dard हो, pair dard हो, kamar dard हो, कंधे का दर्द हो, या फिर जैसे एड़ी के दर्द या जॉइंट पेन है, अकड़ी हुई नसें हैं, दबी हुई नसें, सारी दिक्कतों का एक ही सोल्यूशन है ये पावरफुल घरेलू देसी नुस्खा। एक बार ज़रूर करके देखिए, दवाई लेना भूल जाओगे। बस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन। लहसुन की चार पांच कलियाँ हमें लेना है। लहसुन हमारे जो भी दर्द है ना उसे ख़त्म करने के लिए बहुत ज़्यादा काम आता है। अलग-अलग आयुर्वेद में भी इसका आ, बहुत सारे फ़ायदे लिखे हुए हैं, अलग-अलग यूज़ लिखा हुआ है। आप चाहो तो देख सकते हो और एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए अजवाइन। अजवाइन यहाँ पे हमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब लेनी है। यहाँ पे अजवाइन जो है ना हमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब लेते हुए यहाँ पे देखिए क्या करना है। जो अजवाइन है ना वो जैसे खुशबू वाली होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पुरानी जिसमें से खुशबू नहीं आती वो वाली मत लीजिए, फ्रेश लीजिए तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है सिलबट्टा या खलबत्ता या मिक्सी जार में भी आप ये प्रोसेस कर सकते हो, पर ज़्यादा कुछ यहाँ पे हमें इसका पाउडर या पेस्ट नहीं बनाना, हल्का सा हम इसको कूटेंगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ जो लहसुन है ना उसे पहले हम अच्छे से इसको कूट के लेंगे, जिससे कि ये बिल्कुल दो तीन टुकड़ों में हो जाए और इसमें से जो भी लहसुन की स्मेल है, रस है, वो निकलता हुए आपको दिखाई दे। तो बस आप इसे बंद कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है अजवाइन। इसी के साथ मैं अजवाइन इसी के अंदर डाल दूंगी और इसे भी हम अजवाइन के एक से दो टुकड़े हो जाए और खुशबू तेज़ आने लगे, इसलिए हम इसको भी अच्छे से यहाँ पे मिक्स करेंगे और इसे भी कूटेंगे। तो देखिए आप ये रेमेडी एक बार करोगे ना, आप दवाई लेना भूल जाओगे, इतना ज़्यादा असरदार होती। कोई भी क्रीम लोशन इसके सामने फेल है। इसके जब आप बनाते हो ना तभी इसकी झंझनाहट देख के ही सूंघ के आपको लगेगा कि सच में इफेक्टिव है। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से और शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो देखिए अच्छे से इसको मैंने कूट लिया है और इसका पेस्ट जैसे ही तैयार हो जाएगा तो हम इसे निकालेंगे कटोरी के अंदर, जो कि पहले कटोरी मैंने रखी हुई है। ये पेस्ट इसे यहाँ पे आपको लग रहा होगा थोड़ा सा ही बनाए, तो बिल्कुल भी नहीं, ये बिल्कुल थोड़ा सा ही लगता है पर इसका ज़्यादा असर होता है। और ऐसा नहीं कि आपको इसको बार बार बनाना है, एक ही बार में आप बनाओगे ना तो बहुत दिनों तक आप इसे चला सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डाली एक चम्मच भर के हल्दी। हल्दी डाल के अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है और इसके बाद यहाँ पे हमें डालना है कपूर। पता है कपूर हमारे दर्द में बहुत ज़्यादा मदद करता है, दर्द को भगाने के लिए, दर्द से राहत पाने के लिए। और अगर आप जो भी एरंडी का तेल है उसके अंदर थोड़ा सा कपूर डाल के वो तेल गर्म करके भी लगाते हो ना, जहाँ पे आपको दर्द है, सूजन है, तो भी आपको इसका असर नज़र आएगा, बहुत जल्दी इंस्टेंट रिजल्ट दिलाता है। तो बस थोड़ा सा कपूर लेना है, इस तरीके से हल्का सा हाथों से ही क्रश करके आप इसके अंदर इसका पाउडर डाल दीजिए। अब यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए पत्ते। पत्ते देखिए दो तीन तरीके के आप ले सकते हो। एक तो यहाँ पे आप ले सकते हो कड़वे नीम के पत्ते या फिर एरंडी के पत्ते भी आप ले सकते हो। और यहाँ पे इसे अच्छे से हमें थोड़ा सा कूटना है, ज़्यादा बारीक ना हो तो भी चलेगा। और कूटने के बाद देखिए यहाँ पे जो ये पेस्ट है ना पत्तों का, वो भी हम डालेंगे कटोरी के अंदर। अब यहाँ पे हमें क्या करना है ना, इसे अच्छे से मिक्स करना है। जो भी हमने बाकी चीज़ें ऐड की है पत्तों के ऊपर अच्छे से इसकी कोटिंग बननी चाहिए। और इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए ऑयल। ऑयल यहाँ पे आपको लेना है, एक तो एरंडी का तेल ले लीजिए या सरसों का तेल ले लीजिए या फिर यहाँ पे तिल का तेल आप ले सकते हो, जिसकी तासीर गर्म होती ना वो वाले तेल ले सकते हो। ठंडी तासीर वाला जैसे कोकोनट ऑयल है बिल्कुल भी यूज़ ना करें, उससे कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। इसके बाद देखिए मैंने इसके अंदर ना एक से दो चम्मच के करीब तेल डाल दिया है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस पेस्ट को गर्म करना है अच्छे से। और गैस के ऊपर एक बर्तन को गर्म करने के लिए रख दीजिए, जैसे कि छोटा फ्राई पैन हो या फिर तवा। और जैसे वो गर्म हो जाए उसके अंदर थोड़ा सा डालेंगे एरंडी का तेल। और यहाँ पे हमने जो पेस्ट तैयार करा हुआ है ना वो सारा का सारा पूरे ऑयल सहित मिक्स करा हुआ डालना है गरम तेल के अंदर। और अच्छे से इसे भी मिक्स करेंगे और जैसे इसे गोल्डन ब्राउन हो जाए ना तो गैस को बंद करेंगे। तो यहाँ तक इसे गर्म करना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। और यहाँ पे जैसे आप इसे बनाओगे ना तभी आपको इसकी झंझनाहट महसूस होगी और इसका रिजल्ट भी आपको तभी पता चलेगा कि सच में वर्क करेगा। और यहाँ पे देखिए ये बन के तैयार हो चुका है। ऐसा नहीं कि बहुत थोड़ा बनाए, थोड़ा ही है पर बहुत दिनों तक चलेगा, क्योंकि ज़्यादा चाहिए भी नहीं होता और एक दो बार में ही काम हमारा बन जाता है। तो इसके बाद देखिए कपड़ा हमें लेना है, कपड़े के अंदर ये पूरा का पूरा पेस्ट सहित आप इसे डाल दीजिए। ऑयल जो है ना वो नीचे आ जाएगा और पूरा पेस्ट ऊपर की तरफ रह जाएगा। अब ये जो पेस्ट है और ऑयल है दोनों को हमें यूज़ करना है अलग-अलग तरीके से, इसे बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। ऐसा नहीं कि इसमें ऑयल नहीं है तो फेंक दो, बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पे देखिए इसे अच्छे से निचोड़ के ऑयल निकालेंगे। अभी ये फ़िलहाल बहुत ज़्यादा गर्म है तो हल्का सा हम इसे ठंडा होने देंगे। और जैसे जितना आपको सहन होता है उतना गर्म यूज़ कीजिए, जितना गर्म यूज़ करेंगे उतना फ़ायदा देगा। बिल्कुल ठंडा होने के बाद कुछ भी इसका फ़ायदा नहीं होगा। तो कब कहाँ कैसे यूज़ करना है चलिए जानते हैं। तो ऑयल अच्छे से मैंने निकाल लिया है, चाहो तो आप बहुत सारा ऑयल भर के भी एक डिब्बी के अंदर, बॉटल के अंदर रख सकते हो, जैसे जब चाहे तब आप इसका यूज़ कर पाओगे। तो इसे मैं हल्का सा ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो देखते हैं इसे कैसे यूज़ करना है, जो कि सबसे मेन पार्ट है, क्योंकि बहुत लोग रेमेडी तो बना लेते हैं पर कैसे यूज़ करना है नहीं देखते, इससे कि उसका रिजल्ट नहीं आता है। तो देखिए जैसे घुटनों में सूजन है, ghutne ka dard है, pair dard है, एड़ी दर्द है, kamar dard, कंधे का दर्द, पीठ का दर्द, किसी भी तरह का दर्द हो, जैसे कि बच्चे कभी-कभी इधर-उधर गिर के आ जाते हैं, उनको सूजन सी आती है, हाथ पैर दर्द करने लगते हैं, तो वहाँ पे भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है ना, इस तरीके से मसाज करनी है। अ, पहले तो जैसे आपको जहाँ भी दर्द है, जैसे कंधे का कहीं भी दर्द है, तो वहाँ पे इस ऑयल से आप हल्की सी मसाज कर लीजिए, ज़्यादा आपको इसे रगड़ना नहीं है। और जब भी आप इस ऑयल को ज़्यादा बना के भी रखते हो, जब भी यूज़ करोगे तब बस हल्का सा गुनगुना करके यूज़ करना है।
क्योंकि जैसे ठंडा ना ये कुछ असर नहीं करेगा। तो बस आपको हल्का सा गुनगुना करके यूज़ करना है, जिससे कि बहुत अच्छे से सिकाई होती है। हल्की हल्की मालिश करोगे तो बिल्कुल ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगता है, आपको बॉडी रिलैक्स फील होगी आपकी, बहुत अच्छा रिलैक्स लगेगा। तो ऑयल की मसाज तो मैंने बताया किस तरीके से करनी, रात में सोने से पहले करोगे तो और अच्छा है, और जहाँ भी दर्द है वहाँ पे कर लीजिए। इसके बाद देखिए ये जो पेस्ट है ना, ये भी हम रख सकते हैं, बहुत दिनों तक आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो बस यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसे भी आपको हल्का गरम-गरम ही यूज़ करना है, हर बार ऑयल में डाल के गर्म करने की यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से देखिए अभी तो ये फ़िलहाल गर्म था तो मैंने इसे बांध दिया है घुटने के ऊपर, जिससे कि आप देखोगे दर्द तो ख़त्म होगा ही होगा, सूजन होगी तो वो भी कम हो जाएगी। अब यहाँ पे ना इसे दो तरीके से और यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही इसकी गर्माहट ख़त्म हो जाएगी आप इसे निकाल के साइड में रख सकते हो, ज़्यादा नहीं आधे से पौन घंटे तक आप इसे रखोगे ना तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे ऑयल लगा हुआ है तो ऐसे मसाज करनी है, एक ही मोशन में आप इसे मसाज करोगे ना जहाँ भी दर्द है वहाँ की, तो उसे ज़्यादा असर आता है। तो इस साइड उस साइड नहीं करना है। और यहाँ पे हमें देखिए इसका दूसरा तरीका बताती यूज़ करने का। पहले तो देखिए हमने एक तरह से बांधा इसे, दूसरा है कि पोटली इस तरीके से बना लो। अब यहाँ पे जो पोटली है ना वो जैसे तवे के ऊपर, जैसे तवा होगा उसे गर्म करोगे ना, तवे के ऊपर रख के इस पोटली को इसी तरीके से गर्म कर लीजिए। गर्म करके जहाँ भी आपको सूजन लग रही, दर्द लग रहा है, वहाँ पे इस तरीके से सिकाई के लिए यूज़ कर लीजिए, बहुत अच्छा असर आता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से क्या होता है ना, जैसे एड़ी का दर्द है या फिर कंधे का दर्द, उसे आप सिकाई के लिए यूज़ कर पाओगे, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। ज़रूर ट्राई करके देखिए, मुझे खुद रिजल्ट मिला है तभी मैंने आपके साथ शेयर किया। आपके कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, जल्दी से जल्दी मैं उसके आंसर दूंगी। और इसे भी आप जैसे चार पाँच महीने तक रख सकते हो इस पोटली को, या फिर ऑयल को तो बना के रख ही सकते हो आराम से, कहीं भी लेके जाओगे बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, वो भी बिना किसी खर्चे के घर की चीज़ों से। ज़रूर ट्राई करके देखिए। और हाँ, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you.